नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सर्माव पित्री पक्ष में पित्रों को तरपन किया जाता है उनकी सांती के लिए उनकी उनको परसंद करने के लिए उनसे आसिरबात प्रात करने के लिए क्योंकि पित्र देव पित्री पक्ष में स्वर्ग लोक से धर्ती पर अपने परिजनों से मिलने आते हैं और कहा जाता है कि इसमें पित्रों की सक्ति बढ़ जाती है और देवता के साथ पित्र देवों की भी पुजा होती है अगर पित्री दोसों तब उनसे मुक्ति पाने के लिए भी पित्री पक्ष में ही परियोग किये जाते हैं पित्री पक्ष की सुरुवात हो रही है और पित्री पक्ष में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए सुरी देव को जल देने वाले लोटे में क्या डाले और कैसे आप अपने पित्री देवों का आसिरबात प्राप्त क कुंडली के हर दोसों से मुक्ति पा जाएं। देखिए हमारे परिवार के जिन पुरवजों का देहांत हो चुका है उन्हें हम पित्री दे मानते हैं। और जब तक किसी ब्यक्ति की मिर्टियों के बाद उसका जन्म नहीं हो जाता वो सुक्छ मुलोक में रहते हैं। ऐसा हमा पित्री पक्ष में जो 15 दिनों का वक्त है पित्री देव धर्ती पर आते हैं और अपनी लोगों के ऊपर आसिरबाद भी बरसाते हैं। उन पर ध्यान देते हैं। और उनका आसिरबाद हमें प्राप्त हो हमारे जीवन की समस्याएं दूर हो इसके लिए उन्हेंने मनाना भ पित्री देवों का आसिरबाद हाना कि वो आसिरबाद देने ही आते हैं और आपकी समस्याओं को समावत करने आते हैं। और पित्री पक्ष में जब हम लोग अपने पित्रों को याद करते हैं उनकी याद में दान धर्म का पालन करते हैं तब पित्री देवों का जो जरूर करना चाहिए जब आप अपने पित्रों को नियमित रूप से जल और पित करते हैं तब कुछ बातों का ध्यान भी रखना है जल हमेशा दक्षिन दिशाकी और मुह करके दोपहर के समय या फिर आप कम सकम आठ बजे के बाद दे वैसे सुबह भी दे सकते हैं लेकिन पित्रों को जो जल दिया जाता है वो दिन के समय दिया जाता है थोड़ा लेट होने जल में एक चुटकी काला तिल जरूर डालिए और अगर आपके पास कुसा घास है तो ले लीजिए जिस दिन पुरवजों का देहांद किती होती है उस दिन अनवस्तरदान किया जाता है जल में काला तिल डाल कर रोज ही अरपित करेंगे और जिस दिन आप उनके निमित अनवस्तरदान करेंगे उस दिन निर्धन को भोजन भी करवाईएगा इसके बाद पित्री पक्ष के कारे समाफ्त हो जाते हैं और अब सवाल ये भी है कि कौन पित्रों के लिए जल अरपन करें या स्राद कर सकता है घर का बरिष्ट पूरुस जो है वो नित्य तरपन कर सकता है जो आपके घर में बरिष्ट पूरुस है अगर वो नहीं है किसी काम में बेस्ट है तब घर का कोई भी पूरुस सदस्य कर सकता है जैसे पोता है नाती है यानि पौत्र और नाती वो भ हम पालन जरूर करना चाहिए इस समय पित्री पक्ष में जब आप उनके निमित तरपंदान करते हैं उनको जल अरपित करते हैं आप इसे इस तरह के इस दिन इस समय चुकि पंदरा दिन सात्वी चीजों को अपनाया जाता है जैसी कि मांस मदीरा लहसन प्याज बेगरा कत्या कर दिया जाता है साग बेंगन नहीं खाया जाता मसूर दाल नहीं खाया जाता तो इस अबधी में दोनों बेला स्नान करके पित्रों को याद करना चाहिए कुतब बेला में पित्रों को अगर तरपन दे तो इसी बेला में तरपन का भी सेस्मात तो होता है अब तरपन में पित्री पक्ष का पालन करते हैं तो एक बेला आप या दोनों ही बेला खाना खाएं पर सात्वी भोजन खाएं जैसे कि लहसन प्याज बेगरा मत खाईए और जहां तक संबभ हो दूद का परियोग भी कम से कम कीजिए और पित्री देवों के निमित हलके सुगंध वाले सफे करना पिंड दान करना सरबोत्तम होता है और पित्री पक्ष में यदि आप स्रीमद भागवद गीता का निमित पाठ करें सब्तम अध्याए 11 में आध्याए का तो उनको मूख्छ मिलता है लेकिन किसी से करज लेकर समाज में अपने आपको दिखाने के लिए दवाब में आक क्योंकि सुभा जब आप उनको जल अर्पित कीजिएगा उनका तरपन कीजिएगा तो कुछ खास बातों का ध्यान रखें जैसे कि भगवान सुरी को पहले जल दें और फिर पितर देवों की निमत उनको जल देकर उनकी आत्मा की सांती के लिए प्राफना करें और यह सब क सबसे आसान यह है अगर आप धूप बेगरे जलाते हैं तो अच्छी बात है क्योंकि धूप की तरह अपने हातों से थोड़ा घी गुड़ और भोजन कंडे पर भी डाला जाता है इस दिन और यह प्रक्रिया कम से कम पांच बार घी गुड़ और पांच बार भोजन से बने काहवन भी किया जाता है और मंतर इस दिन पित्री देवों के निमित तजबा जाता है हलांकि मंतर बोलने के बाद आप अपनी हाथ थतेली में पानी ले और अपने अंगुठे के साहे होग से जमीन पर परवाहिद कर दें से बताएंगे कि जब आप सूरे का तांतरिक मंतर का जब करते हैं सूरे को जल देते समय तो उसके बिसेश फायदे आपको कैसे मिलते हैं और जीवन की समस्त मुश्किलों से आप कैसे आसानी से बाहर आ जाते हैं और साथ ही अगर आप वो मंतर तांतरिक मंतर ना पढ़ें तो गायत्री मंत्र पढ़ सकते हैं, आप ओम आदित्या вамह का जब कर सकते हैं, गायत्री मंत्र पढ़ें पर एक बात याद रखिए सूरी को कभी भी बिना अस्नान किये अर्द मत दीजेगा और साथ ही अगर आप सूरी को रोज जल अर्पित करें तो ये सर्वोतम होगा अगर सूरी के सामने खड़े होकर रोज 27 वर गायतरी मंतर पढ़ें तो जीवन में कस्टी नहीं आएगा अगर ग रिसानियों से मुक्ति दिला देंगे बस एक बार सूरी के सरण में आकर तो देखिए क्योंकि वो कुंडली के हर दुरियोगों को समाप्त कर देते हैं क्योंकि सूरी राजा हैं ग्रहों के एक बिसेस मंत्र अगर आप सुर्य को जल अरपीत करने के समें बोलते हैं तो कुंडली के नो के नो गरह मजबूत हो जाते हैं सुर्य का मंत्र बोले ओम एही सुर्य सहस्तरांसो तेजो रासे जगत पते अनुकंपे माम भक्तिया ग्रिहनार्थ दिवाकरह इस मंत्र का जब करके सुर्य को जल अरपीत करें इसके बाद सीधे हाथ की अंजूरी में जल लेकर अपने चारो और छिड़के फिर जहां पर आप खड़े होकर हनुमान चालीसा पड़ें लेकिन अगर पित्री दोस हो तब तब पित्री देवों के निमित उनको प्रसंद करन के लिए लोटे में सुर्य को जल अरपीत करने के बाद एक लोटा जल में एक चुटकी काला तिल डालकर आप दक्षिन दिसा की तरफ पित्री देवों के निमित जल अरपीत कर दें इससे पित्री देव संतुष्ट होंगे और उनको जो वह जिस चीज की चाहत से आपके पा के लिए सुर्य का सीधह संब्द गुड़ और्तामभा से होता है अगर आप अपने हांतों से रभी बार के दिन गाय को गुई खिलाते हैं अगर अगर आपका पैसा किसी in दे लिया है कई फंस नहीं कर पा रहा या फिर आपका पैसा कहीं ब्लॉक है आप चाहते हैं कि आपका पैसा आपको मिल जाए तब जब भगवान सुरी को जल अर्पित करें तो रभी बार के दिन से सुरू करके अगर आप महिला है तो लगातारे कईस दिन अगर आप पुरुस हैं तो लगातार 27 दिन एक प्रक्रिया करना है जल में 11 लाल मिर्च के बीज या फिर एक चुटकी लाल मिर्च के बीज डाल कर अरपित करें भगवान से प्राथना करें सिग्रधन प्राप्ति के लिए अगर मंगल कमजोर हो तो जल में सक्कर या फिर गुर डाल कर अरपित करें तो आपका मंगल बेहतर होता है जीवन में कस्ट कम होते है सत्रू बिरोधी जादा परेसान करे आपको लगे कि सत्रू बहुत जादा परेसान कर रहे हैं तब जल में लाल गुड़हल के पुस्प डाल कर सूरी को अरपित करें तो सत्तु विरोधी सांथ हो जाते हैं अगर बैबाहिक जीवन में समस्या है या फिर आपका बिवार नहीं हो पा रहा है तब जल देते समय सूरी को जल में एक चुटकी हल्दी डाल कर अरपित करें जो बिद्यारती हैं पढ़ाई पे फोकस करने के लिए पढ़ाई में अच्छा करने के लिए जब सूरी को जल अरपित करें तो उसमें स्याही डाल कर अरपित करें ज्यादा नहीं एक दो बुन डाल कर अरपित करें तो पढ़ाई लिखाई में मन भी लगेगा और आपका खुब तेज बढ़ेगा मान बढ़ता है नौ के नौ गरह अच्छे फल देने लगते हैं आपका सम्मान बढ़ता है सरकाई नौकरी प्रापती के योग बनते हैं जीवन में जो परिशानी है वो समापती होने लगता है कुछ लोगों के गरह दोस खराब होने के कारण जीवन भर उन्हें दुरभागे का सामना करना पड़ता है और कड़ी मेहनत करने के बाद भी सफलता नहीं मिलती तो रभी बार के दिन नो गरहों के अधिपती है जो सुरे उनका ही दिन है और इस दिन छोटा सा परियोग जरू करें वैसे इस दिन तंत्र सास्तर में धन प्राप्ती के लिए एक राम बान उपाय बताया गया है जो कि आपके जीवन के जो दुरभागे हैं उनसे चुटकारा आपको दिलाएगा एक छोटा सा परियोग करें क्या करेंगे देखिए रभी बार के दिन सुरियोदे से एक घंटा पहले उठिए असनान वेगर कर लें अब ओम ग्रिनी सुरियाए नमा ओम ग्रिनी सुरियाए नमा एक सो आठ बार जब करें और अपने सामने की स्टील या चांदी के बरतन में आप जल में थोड़ा सा दूर डाल कर हूं में अचले जर श wrapsकर दो हम थोड़ा सामने की सामने इंगर कर ईसका भी आचिए ओम भी में के इंगा खिए आव Candसे में आवड़ा से के लाई से लाग, की प strang Dafै देखिए झाल क जल में अऍमा इंग, की तेम आई TIME है